हेलो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम Average औसत देखेंगे, लेकिन इस औसत का मान हम ट्रिक के द्वारा ज्ञात करेंगे। तो पहले हम आते हैं विस्तार से देखते हैं। तो हमारा औसत बराबर सूत्र होता है पदों का योग, पदों का योग और बटे होता है पदों की संख्या, पदों की संख्या। तो पदों का योग का मतलब है जितने अंक होंगे सबको जोड़कर और अंकों की संख्या से भाग दे देंगे। अब यहाँ अगर हम निकालेंगे तो जोड़ेंगे तो 6 4 10 2 12 12 8 20 6 26 26 और 4 30 2 32, 32 की 2 हासिल 3 लगा, 3 1 4 1 5 1 6 1 7, यानी कुल जोड़ने पर हमें पदों का योगफल 72 आ गया। और पदों की संख्या अगर निकालेंगे तो 1 2 3 4 5 1 6 1 7 1 8 आ गया। अब हम क्या करेंगे, 8 का भाग दे देंगे तो 8 9 72 आपका आंसर 9 आ जाएगा। अब अगर हम इसको ट्रिक से निकालते हैं तो हमारा जो औसत होता है, लेकिन ध्यान दीजिएगा ये सूत्र तभी लगेगा जब अंतर सब में बराबर हो। 2 2 2 2 का अंतर है, अगर अंतर बराबर रहेगा तो ये औसत बराबर फर्स्ट पद प्लस लास्ट पद, यानी प्रथम और प्लस अंतिम और बटे 2 हो जाएगा। तो प्रथम पद हमारे पास है 2, तो हम लिखेंगे 2 और प्लस अंतिम पद हमारा 16 है तो लिख देंगे 16 बटे 2 और भाग दे देंगे, यानी 16 2 18 बटे 2 हो गया और 2 से भाग दे देंगे तो हमारा आंसर 9 आ जाएगा और यही आंसर हो जाएगा। अब हम देखेंगे जो हमने आंसर 9 निकाला उसके बराबर आ गया। तो इस तरह से जब अंतर समान हो तो हमेशा प्रथम और अंतिम को जोड़कर 2 का भाग दे दिया जाएगा। अंतर चाहे जितने का हो हमेशा प्रथम और अंतिम बटे 2 ही रहेगा। 5 दूनी 10, 3 15, यानी 5 5 का अंतर है तो हमारा जो औसत मिलेगा, औसत बराबर होगा प्रथम पद 5 प्लस अंतिम पद 50 बटे 2 ही लिखेंगे, अंतर 5 का है तो 5 नहीं लिखना है। तो ये आ जाएगा 55 बटे 2 होगा, तो 2 दूनी 4, 2 सते 14 और 2 पचे 10, यही आपका आंसर हो जाएगा 27.5। अगले में भी इसी तरह से निकालेंगे अगर हम, तो औसत बराबर होगा प्रथम पद यानी 10 और अंतिम पद 100 है और बटे 2 होगा, तो 110 बटे 2, तो 2 पचे 10, 2 पचे 10, हमारा आंसर 55 हो जाएगा और यही हमारा आंसर बन जाएगा। अगला है 1 से 100 तक क्रमागत, क्रमागत का मतलब लगातार संख्या, अर्थात 1 2 3 4 कर संख्याओं का औसत निकालना है आपको। तो यहाँ पर भी हम आएंगे तो औसत बराबर हमें क्या मिलेगा, प्रथम प्लस अंतिम यानी 1 प्लस 100 और बटे 2 होगा तो 101 बटे 2 हो जाएगा। भाग दे देंगे तो 2 पचे 10 होगा, 1 उतारेंगे बार नहीं जाएगा तो पहले 0 बढ़ाएंगे फिर दशमलव लगाएंगे फिर 0 लिखेंगे, 10 हो जाएगा, 2 पचे 10, तो हमारा आंसर 50.5 या 50.50 लिख सकते हैं, यही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका 2 से लेकर 100 तक सम संख्या कह रहा है, सम संख्याओं का औसत ज्ञात करना है। इसको आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि इसका आंसर क्या आएगा। तो thanks for watching. इस तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।